श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम सभी जानते हैं कि कल ज्येष्ठ मास के पवित्र महीने का रविवार है और ज्येष्ठ मास के पवित्र महीने का रविवार बहुत ही खास होता है। भगवान सूर्य की उपासना के लिए, भगवान शिव की उपासना के लिए, जीवन में तेज की ऊर्जा की वृद्धि करने के लिए, जीवन से अंधकार को दूर करने के लिए। तो आज के इस वीडियो में मात्र हम एक ऐसा दिव्य उपाय आपको बताने वाले हैं जो आपको ज्येष्ठ मास के पवित्र महीने के इस रविवार के दिन करना है। देखिए, ये जो उपाय है आप ज्येष्ठ महीने में कोई भी किसी भी रविवार के दिन आप कर सकते हैं। देखिए, विशेषकर ये उपाय गुड़ से करना है या तो फिर Lal Chandan से करना है, दोनों में से आपके पास जो हो उससे आप ये उपाय कर सकते हैं। देखिए, पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, किन किन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। यदि आपके बच्चे पढ़ाई लिखाई में कमज़ोर हैं, यदि आपके बच्चे डरते हैं, यदि आपके घर में कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसका रोग बहुत ज़्यादा है, जिसको रोग बहुत ज़्यादा है, जो डरता है, साथ ही साथ यदि कोई ऐसा व्यक्ति हो जो इंटरव्यू देने जाता है लेकिन इंटरव्यू देने से वो डरता है, उसको डर लगता है और उसका जो काम है वो बिगड़ जाता है। साथ ही साथ उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए जिनमें हिम्मत नहीं है, जिनमें ताकत नहीं है, जो स्पीच नहीं दे पाते हैं, जो लोगों से बातचीत नहीं कर पाते हैं, तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। उनके जीवन के अंदर ऊर्जा का प्रवाह ये उपाय करता है, उनके सारे असफलता को दूर करता है और वो जीवन में सफल होते हैं। यदि आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति हो जो सफल नहीं हो पा रहा है तो इस पवित्र महीने के इस रविवार के दिन ये उपाय ज़रूर करना है। इस मौके को आपको गंवाना नहीं है, ध्यान रखना। देखिए, दसों दिशाओं में उसका नाम फैलता है, वर्चस्व फैलता है जो ये उपाय करता है, क्योंकि ये उपाय विशेषकर सूर्यदेव को मजबूत करता है। तो भगवान सूर्य का ये पवित्र महीना है और इस पवित्र महीने में आपको ये ऊर्जा का प्रवाह वाला उपाय आपको करना है। देखिए क्या करना है, एक तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है, ठीक है। उस जल के अंदर या तो आप Lal Chandan डालें एक चुटकी, अगर Lal Chandan नहीं है तो आप क्या करना, एक टुकड़ा गुड़ का डालना। लेकिन ध्यान रखना, ये दोनों चीज़ ऊर्जा भरते हैं आपके जीवन में। तो Lal Chandan अगर आपके पास है तो सर्वोत्तम है, पहले Lal Chandan डालना। अगर Lal Chandan नहीं है तो फिर आपको गुड़ डालना है। देखिए आपको क्या करना है, ये दोनों चीज़ सामग्री डाल करके आपको, ये दोनों में से एक सामग्री डाल करके आपको जाना है आंकड़े के पेड़ के वहाँ पर। आंकड़े के पेड़ में यानी कि मदार के पेड़ में आपको क्या करना है, इस जल को मदार के पेड़ की जड़ में आपको अर्पित करना है, थोड़ा सा ही अर्पित करना है। जब आप अर्पित करेंगे तो विशेषकर आपके जीवन के संकट दूर हो, समस्या दूर हो, ऐसे आपको कामना करना है जो कि विघ्न हरता है, उनसे आपको प्रार्थना करनी है और थोड़ा सा जल आपको अर्पित कर देना है। अब बचा हुआ शेष जो जल है, अब आपको क्या करना है, ये आधा लोटा जल जो है वो आपको ले जाना है भगवान शिव के मंदिर में और भगवान शिव के मंदिर में भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है सुरेश्वर महादेव के नाम से। सुरेश्वर महादेव का स्मरण करना। देखिए देखिए स्क्रीन पर आपको नाम लिखा हुआ मिल जाएगा, सुरेश्वर महादेव का अर्पित करना और पूरा जल आपको Lal Chandan मिश्रित जल जो है अर्पित कर देना है। ये उपाय आपको सूर्यास्त के पहले करना है, क्योंकि सूर्यास्त के पहले ही आप देव वृक्ष में जल अर्पित कर सकते हैं। यदि आप सूर्यास्त के पहले पहले ये उपाय नहीं कर पाते हैं तो सूर्यास्त के बाद मात्र भगवान शिव के शिवलिंग पर पूरा लाल चंदन मिश्रित जल आपको अर्पित करना है। ये उपाय आपको ज़रूर करना है। हो सके तो सूर्यास्त के पहले पहले ही ये उपाय कर लेना। अगर नहीं कर पाते हैं तो फिर लाल चंदन वाला जल वाला उपाय आप कर लेना। ये उपाय निश्चित ही आपके जीवन के सारे अंधकार को दूर करता है। ये बहुत ही शक्तिशाली उपाय है। ज्येष्ठ का पवित्र महीना और लाल चंदन का सुंदर सा उपाय आपको ज़रूर करना है। किसी भी रविवार के दिन करें। अगर कल नहीं कर पाते हैं तो आने वाले किसी भी रविवार के दिन आप ये उपाय कर सकते हैं, लेकिन ज्येष्ठ का पवित्र महीना ही होना चाहिए। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।